कन्नौज से बीजेपी सांसद सुब्रत पाठक से आर नाइन ने खास बातचीत की। इस दौरान सुब्रत पाठक ने विधानसभा चुनाव समेत कई मुद्दों पर बातचीत की, साथ ही उन्होंने बीजेपी की जीत का दावा भी किया।
उत्तर प्रदेश में चुनावी तारीखों का ऐलान होने के साथ ही साथ सूबे की सियासत भी सरगर्म होती नजर आ रही है। आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला थम नहीं रहा है तो दल बदलने का सिलसिला भी लगातार तेज होता नजर आ रहा है। जिस तरह से कैबिनेट मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस्तीफा दिया, बीजेपी के लिए किसी झटके से कम नहीं कहा जा सकता। समाजवादी पार्टी का दामन उन्होंने थाम लिया। इस पर हम बातचीत करेंगे। आज हमारे साथ खुद प्रदेश के महामंत्री और बीजेपी के सांसद कन्नौज से सुब्रत पाठक जी हैं। इस मामले पर उनसे बातचीत करेंगे। इसके साथ ही साथ बीजेपी की क्या तैयारियां हैं, कितनी आश्वस्त है बीजेपी अपनी जीत को लेकर 2022 में, उस पर बातचीत करेंगे। पाठक जी, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
इलेक्शन नजदीक है, बहुत कम वक्त बचा है, यानी ये कहा जाए कि अब उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है, तो क्या तैयारियां पार्टी की?
देखो, भारतीय जनता पार्टी की तैयारी जो है बिल्कुल बूथ स्तर के ऊपर है और निश्चित रूप से आज दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी कैडर के रूप में भारतीय जनता पार्टी है। और आज भारतीय जनता पार्टी की दुनिया में सबसे अधिक सदस्य अगर किसी राजनीतिक दल के हैं तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसी प्रकार से इस देश में भी और देश में खासकर उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में जो हमारी तैयारी है वो हमारी बूथ स्तर के ऊपर तैयारी है। और एक एक बूथ के कार्यकर्ताओं के माध्यम से एक एक घर हम लोगों ने पन्ना प्रमुखों का गठन करके और पूरा लगभग लगभग हर दस घर के ऊपर एक अपना संगठन का एक कार्यकर्ता हमने तैयार किया है, जो आखिरी दिन तक वोट डलवाने तक जिसकी पूरी जिम्मेदारी है। कुल मिलाकर विषय यह है कि भारतीय जनता पार्टी का आखिर इतना बड़ा संगठन क्यों तैयार हुआ। उत्तर प्रदेश की राजनीति में खासकर पिछले पंद्रह सालों में देखा गया है कि कुछ लोगों ने कुछ लोगों ने मिलकर उत्तर प्रदेश में सरकार बनाई और उसके बाद में सरकार बनाने के बाद में किस तरीके से उत्तर प्रदेश के संसाधनों के साथ में दोहन किया, लूट किया और उत्तर प्रदेश की एक इस, जो सरकार को पूरी तरीके से इस्तेमाल करके यहाँ के ताने बाने को भी कहीं ना कहीं ख़राब किया है। तो जिस प्रकार से यहाँ के ऊपर अगर नौकरी की हम बात करें तो नौकरी हम देखा कि समाजवादी पार्टी की सरकार आती थी तो एक ही समाज के लोगों को मिलती थी और उसमें दूसरों के साथ में किस प्रकार से बंदरबांट होती थी और इसी प्रकार से ठेकेदारी से लेकर सारी चीज़ें किस प्रकार का लूट का एक केंद्र उत्तर प्रदेश बन गया था। तो धीरे धीरे इन सब सारी चीज़ों से उत्तर प्रदेश बाहर निकला है। जाति की राजनीति यहाँ के ऊपर अब समाप्त हुई है। भाजपा के समय में आने के बाद हमारी सरकार में जिस प्रकार से खासकर वो तमाम सारी एक छोटी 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 जातियाँ होती थीं जिनका अपना कोई बहुत राजनीतिक अस्तित्व नहीं होता था, क्योंकि गांव में अपना प्रधान भी उनके अपनी ताकत पर नहीं बन पाता था। ऐसी जातियों के साथ में तो कभी न्याय ही नहीं होता था, ना तो उनके लड़के को नौकरी लगती थी, ना उनके बच्चों को पढ़ाई की अच्छी व्यवस्थाएं उनके सामने उत्पन्न होती थी, ना ही उनके इलाज की कोई व्यवस्था कराता था, क्योंकि उनके वोट वोट कितना नहीं था, वोट की ताकत नहीं था। उन्हें एक के तरफ कुछ मुसलमान आ जाए, एक तरफ ये हमारी जात मिल जाए, एक तरफ इनको लड़ा दो इनकी जात हो जाए, तो मालूम पड़ा वही एक दो जातियों ने मिलकर और खासकर मुसलमानों में जिस प्रकार से उन्होंने एक आतंकवाद तक का भी समर्थन किया, मुस्लिम गुंडागर्दी का समर्थन किया, माफिया जो मुख्तार अंसार जैसे माफिया बन गए, अतीक अहमद जैसे माफिया बन गए, इस कदर सरकारों ने उनको संरक्षित किया। तो ये उत्तर प्रदेश को आसानी से उत्तर प्रदेश की समझ में आ रहा है और वो चीज़ें खत्म हो गई।
आप कह रहे हैं उत्तर प्रदेश की समझ में आ रहा है और बहुत सारी चीज़ें आपने कही, लेकिन क्या ऐसा नहीं लगता है कि पार्टी के खुद के जो नेता हैं वो ही पार्टी में अब नाराज़ नजर आ रहे हैं? आज जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस्तीफा दिया, पार्टी छोड़ दी उन्होंने, तो क्या झटका नहीं है? खुद पार्टी अपने नेताओं को मना नहीं पा रही है, रख नहीं पा रही है अंदर पार्टी के।
देखो, ये हर घर का एक कहानी होती है, जिस घर में चार बर्तन है अपने आपस में खटकते हैं। अब देवरानी है जेठानी से झगड़ा, जेठानी है तो ननद से झगड़ा, ननद है तो उन सास से झगड़ा, तो ये तो घर में होता ही है, बड़े भाई का छोटे भाई से झगड़ा, तो ये सब चलता है। लेकिन इसके मतलब
नहीं, झगड़ा तो चलता है, लेकिन फिर उसके बाद मना भी लेते हैं एक दूसरे को, लेकिन क्या लगता है मानेंगे मौर्य?
देखो, हमने कहा ना ये परिवार है और परिवार में जो लोग मान जाते हैं, परिवार के साथ रहते हैं, तो निश्चित रूप से उनका भविष्य बेहतर होता है। लेकिन जो परिवार से जो फूट जाता है उसको आज नहीं कल समझ में आता है। तो कुल मिलाकर एक भारतीय जनता पार्टी एक सभी जातियों के लिए एक परिवार का स्वरूप हो गई है और निश्चित रूप से आज यदि सबका यदि सबको इस प्रकार से आज मनाया जा रहा है तो उसके पीछे भी तो एक कारण है। आप सोचो क्या स्थिति थी, नहीं तो हमने क्या दे, हम तो इस बात को बोल ही देते हैं, हम तो मजाक में कहते हैं बाबा ने क्या कमाल कर दिया है, सफ़ेद टोपी का रंग ही लाल कर दिया है। न तो पहले आप देखो मुख्यमंत्री आवास पर रोजा अफ्तार होता था, आप आपने देखा कि बड़े बड़े नेता चुनाव आते थे, लगा के टोपी मज़ारों पर पहुंच जाते थे। आज आपको कोई दिख रहा है? आज कोई टोपी भी लगा के बगल में खड़ा हो जाए, अखिलेश जी टोपी उतरवा देते हैं, इतना डर उनके अंदर आया है। तो क्यों आया यह तुष्टिकरण की राजनीति से यदि बाहर निकलकर आज यदि इन लोगों की पूछ हुई है तो किसके कारण से हुई है? भारतीय जनता पार्टी के कारण से हुई। तो बताइए, स्वामी प्रसाद मौर्य या मौर्य समाज को किसी ने पूछा है उत्तर प्रदेश की राजनीति में?
किसी ने नहीं पूछा, लेकिन अब समाजवादी पार्टी का ही उन्होंने दामन थाम लिया। सबसे बड़ा सवाल तो ये खड़ा होता है ना बीजेपी पर।
देखो, दामन ठीक है, उन्होंने थामा या नहीं थामा अभी तो ये विषय नहीं आया। विषय आया कि अगर वो समाजवादी पार्टी का दामन थामेंगे फिर उनके साथ में क्या उनका समाज भी दामन थामेगा?
आज देखो नीचे ग्राउंड लेवल पर चीज़ें ग्राउंड के हिसाब से नहीं होती हैं। जैसे समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी का जब गठबंधन हुआ था तो हमने कहा था उसी समय पर, उन्हें कहे रहीम कैसे निभे केर बेर को संग, तो वो निश्चित रूप से नीचे उसका रिएक्शन था, तो ही तो भारतीय जनता पार्टी जीती। तो जिस प्रकार से लोग कहते थे ये इतना इकट्ठा हो गए, वो उतना इकट्ठा हो गए, ये इतना इकट्ठा उतना इकट्ठे से कुछ नहीं होता है। अब ऊपर जो गठबंधन होता है तो ऊपर गठबंधन टेबल के ऊपर होता है, लेकिन नीचे जनता आपस में गठबंधन करने लगी है। इन्हीं गठबंधनों को देख करके कौन सी सौदेबाजी हो रही है भैया? भारतीय जनता पार्टी की सरकार जिस प्रकार से 2014 से पहले इस देश में जातियों के नाम पर राजनीति करने वाले नेताओं के मकान बनते थे, वो जाति के नाम पर नेता हो जाते थे, अपने मकान बड़े बड़े खड़े कर लेते थे, कहाँ से संपत्ति लाते थे, लेकिन जात के गरीब का वो बेचारा पीढ़ियों से उसी झोपड़ी में रह रहा था। लेकिन आज मोदी जी के आने के बाद अब जाति के नेताओं के मकान नहीं बनते हैं, जाति के गरीबों के मकान बनते हैं। आज गाँव में बन रहे हैं, अंतर है।
आपने यहाँ पर एक समाज की बात कही कि समाज भी जाएगा उनके साथ। 2017 की बात करें तो 2017 में बीजेपी में जब ये आए थे तो जो पिछड़ी जाति के एक बड़ा वोट बैंक था तो वो बीजेपी के साथ ले आए थे। अब आपको ऐसा नहीं लगता कि अब वो उनके साथ साथ सपा में चला जाएगा, बीजेपी को काफी नुकसान उठाना पड़ सकता है?
देखो ये ये तो ये व्यक्ति को तय करना है ना, ये तो व्यक्ति को तय करना हमें किसके साथ में रहना है। एक और समाजवादी पार्टी जहाँ अंधकार है, उस अंधकार से ही तो जनता बाहर निकली थी, तो ही तो भारतीय जनता पार्टी को तीन सौ से अधिक सीटें दी थी। आज क्या वही अंधकार उत्तर प्रदेश में वापस लाना है? वही गुंडागर्दी, वही कि वही जिस प्रकार से कि खुली तुम्हारी बंद हमारी, बंद हमारी खुली तुम्हारी, क्या नारा समाजवादी पार्टियों का होता था? किसी का प्लाट पड़ा खाली वो समाजवादियों का होगा, लाल टोपी वालों का हो गया। ये यही ये बेचारे ये सड़क के किनारे बैठे ये सब्जी वाले शाम को पाँच सौ रुपये बेच कर जाते थे, तो कोई समाजवादी शराबी उनको गिरोबान पकड़ के पाँच सौ रुपये निकाल लेता था चौराहे के ऊपर। ये सब उत्तर प्रदेश की जनता ने देखा है।
उत्तर प्रदेश की जनता ने काफ़ी कुछ देखा है, जाहिर सी बात है, सही कहा आपने। लेकिन अब जिस तरह से मौर्य गए हैं पार्टी छोड़कर, उनके साथ तीन और विधायकों ने भी दिया है इस्तीफा, खबरें ये भी आ रही हैं कि और बहुत सारे लोग भी छोड़ सकते हैं पार्टी। क्या करेगी अब पार्टी उनको अपने पाले में रखने के लिए, क्या आगे की स्ट्रेटजी पार्टी की?
देखो, जो विधायक समझते हैं कि जिनको भारतीय जनता पार्टी टिकट नहीं दे रही, लगभग लगभग सबको ये जानकारी मोटा मोटी हो चुकी है, है ना। अब जिनका जिनका रिजल्ट, जिन्होंने सरकार रहते हुए जनता की सेवा न करके खुद की सेवा में लगे रहे, उन्हें टिकट नहीं मिलने वाली, तो उनका तो फीडबैक आया है। तो जिनका फीडबैक आया उनको टिकट नहीं मिलेगी, वो छोड़ के जा रहे हैं, जाए तो उससे क्या, तो आज नहीं कल चले जाते, जिसकी टिकट कटेगी तो जाएगा। तो भाई अब लेकिन हम लोग तो भाई कार्यकर्ता आधारित पार्टी है और सबको रिपोर्ट कार्ड सबका बना है, उसके आधार पर टिकट मिलेगी।
सपा की तरफ से कहा जा रहा है कि बीजेपी हारने वाली है ये चुनाव, इसलिए उनके जो नेता है वो हमसे जुड़ना चाह रहे हैं, हमारे पास आ रहे हैं।
देखो, ये समाजवादी पार्टी अच्छे से जानती है कि रिजल्ट क्या आने वाला है। अखिलेश जी का अगर आपने कल interview सुना होगा आज तक पर, तो आपने देखा होगा साफ उनके हार उनके चेहरे से स्पष्ट झलक रही थी। और उससे पूर्व भी जिस प्रकार से जो भी उनके सर्वे आ रहे हैं या जो भी है, पूरी तरीके से जनता नीचे, हमने क्या नीचे आपस में सभी जातियों ने हिंदुइज्म के नाम पर इस देश को बचाने के खातिर उत्तर प्रदेश की संस्कृति की जिस प्रकार से पुनः स्थापना हुई है उसको और गौरवशाली बनाने के खातिर आपस में गठबंधन कर लिया है।
आपस में उन लोगों ने गठबंधन कर लिया, यानी आपको पूरी तरह से ये लगता है बीजेपी जीतेगी इस बार भी, समाजवादी पार्टी हार रही है, पूरी तरह से आश्वस्त आप इसको लेकर, लेकिन आखिर क्यों इतने आश्वस्त बीजेपी नजर आ रही है, ऐसा क्या?
देखो, हमने कहा ना कि पहले जो अंतर था कि पहले जिसकी सरकार बन जाती थी मानो उसको लूट का लाइसेंस मिल जाता था। परिवार, नाते रिश्तेदार, चेला चमचा मिलकर सरकार को साथ लूटते थे, संसाधनों का साथ में दोहन करते थे, उनके ऊपर लूटपाट करते थे, गरीब के अधिकारों के साथ में बंदर बांट करते थे। और किस प्रकार से आपने देखा होगा कि जो 20-25 साल पहले तक जो लोग झोपड़ी में रहा करते थे उनके बड़े-बड़े महल कोठी कहाँ से आखिर बन गई हैं, कहाँ से बन गई? 5 करोड़ की अखिलेश यादव का भाई 5 करोड़ रुपए की मर्सिडीज से लखनऊ के अंदर फर्राटे बढ़ता है, कहाँ से ये पैसा आया है भाई? ये जिस प्रकार से महल में रह रहे हैं, कौन सा धंधा आखिर घर में है? पिताजी तो साधारण अध्यापक थे, आप तो वो भी नहीं हो। तो ये जनता देखती है, सब समझती है अच्छे से। तो कुल मिलाकर किसने सरकार का किसके लिए दोहन किया? भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने। आज गरीब का अगर मकान बन रहा है तो इसलिए बन रहा है कि भाजपा के किसी नेता ने लूटा नहीं। अगर भाजपा का नेता लूटता तो उस बेचारे गरीब का कहाँ से मकान बन जाता? तो ऊपर लूट रुक गई, नीचे उसका लाभ सीधे गरीबों तक पहुँचने लगा है। आज उसका मकान बन रहा है, उसके इलाज की व्यवस्था हो रही, शौचालय बन गया, घर में उज्ज्वला योजना कनेक्शन पहुँच गया। आज़ादी के 70 साल बाद गांव तक बिजली नहीं थी, अंधेरे में आज भी लोग लालटेन जलाते थे, मोमबत्ती जलाते थे, बिजली पहुँच गई। गरीब के घर पे कनेक्शन नहीं था, गरीब के घर में फ्री बिजली पहुँच गई। तो आज कितना बड़ा, आज उसको छः हज़ार रुपये उसके साथ साल में सम्मान निधि के नाम पर आता है। दस बीस हज़ार रुपये भी नहीं होता था, आदमी की मृत्यु सुनिश्चित थी, उसको कोई इलाज की व्यवस्था नहीं थी। 5 लाख रुपये तक साल का इलाज कराएगा, हर साल 5 लाख रुपए तक इलाज की व्यवस्था दी है। तो कुल मिलाकर निश्चित रूप से नीचे आम आदमी को जो सुविधाएं, उसको उसका जो एक सबसे बड़ी समस्या होती थी कि जो हमारा मकान नहीं है, पीढ़ियों में नहीं है, 3 पीढ़ी पहले भी नहीं, 3 पीढ़ी बाद में भी नहीं होता, आज पक्का मकान बन के रह रहा है, उसका कितनी बड़ी समस्या का समाधान हुआ है। तो निश्चित रूप से इस बात को शायद कोई कल्पना नहीं कर सकता है, कोई कर सकता है तो नीचे गाँव के स्तर का ही आदमी कर सकता है। उसको मालूम है हमारा नेता ईमानदार है नरेंद्र मोदी, तो ही आज हमारा मकान बना है। ये योगी अगर बे-, बेईमान होता तो कभी पैसा यहाँ नहीं आता, नहीं तो अब मोदी जी तो 14 में बन गए थे, 17 तक क्यों नहीं मकान बने थे, 17 तक क्यों नहीं उनके शौचालय बने थे, 17 के बाद ही क्यों बने? इसलिए कि योगी एक ईमानदार मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश का बना, जिसने गांव तक केंद्र सरकार की योजनाओं को पहुंचा दिया।